Hi guys welcome to Be Banker स्वागत है आपका आज की क्लास में, आज के वीडियो में। मैं हूं प्रीति मैम और आज मैं लेकर के आ गई हूं आपके लिए एक और नई जबरदस्त वाली क्लास। सो, क्या होने वाली है आज की क्लास? बेसिक्स इंग्लिश के सीरीज में हम लोग पढ़ेंगे आज सच, यानी कि S U C H, truth वाला सच नहीं, एस यू सी एच वाला सच के प्रयोग। जी हाँ, सच के प्रयोग जानेंगे। बहुत वाइड वैरायटी का यूज है, बहुत अच्छा इस्तेमाल होता है सच का, तो बिल्कुल आपको ये जानना चाहिए। अंग्रेजी बोलना चाहते हैं, स्टैंडर्ड लेवल में बोलना चाहते हैं, फ्लुएंट बोलना चाहते हैं, तो सच का उपयोग जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो बिल्कुल सच के सारे के सारे प्रयोग आज हम लोग जानेंगे, मतलब जानेंगे, उसके ढेर सारे एग्जाम्पल्स के साथ जानेंगे, कब, कहाँ, कैसे, किस तरह इसको इस्तेमाल करना है ये भी जानेंगे। तो चलिए शुरू करें आज की क्लास। इसके साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से कर लीजिए चैनल का सब्सक्राइब। सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकॉन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि जब भी हमारी कोई नई क्लास आए सबसे पहले आपको पता लग जाए। आप सीधे सीधे हमसे जुड़ सकते हैं इस व्हाट्सएप नंबर के जरिए हमारी बुक्स, हमारी ई बुक्स, हमारी पेड कोर्सेज के बारे में जानने के लिए, साथ ही साथ ये वाली क्लास और इसके जैसी ढेरों क्लास डायरेक्टली अपने मोबाइल तक पाने के लिए आप कर सकते हैं हमें किसी भी सोशल मीडिया साइट्स पर फॉलो। तो चलिए शुरू करें हम लोग आज की क्लास। सबसे पहले समझ लीजिए सच का मतलब क्या होता है। क्यों? क्योंकि कभी भी किसी भी शब्द को इस्तेमाल करने से पहले क्या जरूरी है, उसका मतलब जानना बहुत जरूरी है। नहीं तो कैसे इस्तेमाल करेंगे, नहीं इस्तेमाल कर पाएंगे ना। तो मतलब जान लेते हैं पहले। सच का मतलब होता है ऐसा, वैसा, इतना या इस प्रकार का। ये सारी जगहों पे आप सच का इस्तेमाल कर सकते हैं। कैसे, किस जगह, किस किस जगह पे? ऐसा, वैसा, इतना, इस प्रकार का। और ये इस्तेमाल आप कैसे करेंगे ये देखेंगे हम लोग एग्जाम्पल्स के साथ। Don't be in such a hurry, don't be in such a hurry, इतनी जल्दी में मत रहो। Don't be in such a hurry, इतनी जल्दी में मत रहो। आप भी इतनी जल्दी में मत रहिए, सच का प्रयोग बहुत सारा है, तो बने रहिएगा वीडियो के एंड तक। Don't be in such a hurry, इतनी जल्दी में मत रहो। He can't do such a thing, वह ऐसा काम नहीं कर सकता। He can't do such a thing, वह ऐसा काम नहीं कर सकता। He can't do such a thing. It was such a great thing, यह कितनी बड़ी बात थी। It was such a great thing, यह इतनी बड़ी बात थी। It was such a great thing. अब मान के चलिए आपको कोई अवार्ड मिला है, ठीक है, तो ये बहुत बड़ी बात होती है, होती है ना। तो उस जगह पे आप क्या बोल सकते हैं जब आप किसी को कोई किस्सा सुना रहे हो कि अरे जब मुझे अवार्ड मिला था ये बहुत बड़ी बात थी। It was such a great thing. Clear, समझ में आ रहा है कैसे इस्तेमाल कर रहे हैं? चलिए आगे बढ़ते हैं। This is such a sad story, यह इतनी दुखद कहानी है। This is such a sad story. Story मतलब कहानी। This is such a sad story. यह इतनी दुखद कहानी है। This is such a sad story. Why they would do such a thing. वे ऐसा क्यों करेंगे? Why they would do such a thing. वे ऐसा क्यों करेंगे? Why they would do such a thing. My family isn't such a big family. मेरा परिवार इतना बड़ा परिवार नहीं है। मतलब आप मान लीजिए किसी के यहाँ गए हैं, उनका परिवार बहुत बड़ा है, बहुत सारे लोग हैं, तो और आपका परिवार हो सकता है बस आपके मम्मी पापा और भाई बहन रहते हो, छोटा सा परिवार हो, तो आप क्या बोलते हैं, मैं नहीं, मेरा परिवार इतना बड़ा नहीं है। तो उस जगह पे आप इसको अंग्रेजी में कैसे बोलेंगे? My family isn't such a big family. My family isn't such a big family. मेरा परिवार इतना बड़ा परिवार नहीं है। My family isn't such a big family. Isn't का मतलब क्या होता है? Is not. ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे। Don't do such things. ऐसी चीजें मत करो। Don't do such things. ऐसी चीजें मत करो। Don't do such things. I can't afford to buy such a thing. मैं ऐसी चीज खरीदने का बोझ नहीं उठा सकता। I can't afford to buy such a thing. मान के चलिए कोई बहुत महँगी चीज है या कोई बहुत रिस्की वाली चीज है, मतलब जिसका आपको पता है कि पता नहीं चलेगा नहीं चलेगा, तो I can't afford to buy such a thing, वहां पे भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं कि मैं ऐसी चीज़ खरीदने का बोझ नहीं उठा सकता जो दो दिन भी ना चले और तीसरे दिन बैठ जाए, फिर मैकेनिक के पास लेके जाना पड़े, मैं ऐसी चीज़ खरीदने का बोझ नहीं उठा सकता। I can't afford to buy such a thing. Clear? दूसरा मतलब हो सकता है कोई चीज़ हो जो बहुत ज़्यादा महंगी हो, तो तब भी आप बोल सकते हैं I can't afford to buy such a thing. I can't afford to buy such a thing. मैं ऐसी चीज़ खरीदने का बोझ नहीं उठा सकता। अब अगर आपने अपने बजट से बहुत ज़्यादा की चीज़ खरीद ली तब तो वो बोझ ही बन जाता है ना, पैसे तो बोझ ही बन जाते हैं भाई। इसी वजह से वहां पे भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। I can't afford to buy such a thing. I have never seen such a large dog. मैंने ऐसा बड़ा कुत्ता कभी नहीं देखा है। होता है ना कभी कभी रोड पे हम लोग को दिख जाता है बहुत बड़ा सा जायंट जैसा बिल्कुल डॉग है ना, बड़े बड़े ट्रेनिंग वाले dog. I have never seen such a large dog. तब आपके मुंह से अकस्मात ही क्या निकलता है कि अरे बाप रे, इतना बड़ा कुत्ता कभी नहीं देखा है। I have never seen such a large dog. मैंने ऐसा बड़ा कुत्ता कभी नहीं देखा है। I have never seen such a large dog.
I am not in favour of such a plan. मैं ऐसी किसी योजना के पक्ष में नहीं हूं। हो सकता है कोई प्लान बन रहा हो, आपको कोई काम हो, और या हो सकता है कि आप जानते हो कुछ प्लान को एग्जीक्यूट करने के बाद हो सकता है फंस जाए, तो आपका जवाब क्या होता है? नहीं नहीं नहीं, हम ऐसे किसी प्लान के पक्ष में नहीं है, हम ऐसे किसी प्लान का हिस्सा नहीं है, बोलते हैं ना। तो उसमें क्या बोल सकते हैं आप? I am not in favour of such a plan. मैं ऐसे किसी योजना के पक्ष में नहीं हूं। I am not in favour of such a plan. मैं ऐसे किसी योजना के पक्ष में नहीं हूं। I am not in favour of such a plan. Clear है? चलिए बढ़े आगे। Don't be such a fool. ऐसे मूर्ख मत बनो। Don't be such a fool. ऐसे मूर्ख मत बनो। Don't be such a fool. You have such a beautiful home. तुम्हारा इतना सुंदर घर है। You have such a beautiful home. तुम्हारा इतना सुंदर घर है। तो जब भी हम लोग किसी को कॉम्प्लीमेंट देना चाहें तो भी सच का इस्तेमाल हम लोग कर सकते हैं। जैसे ब्यूटीफुल होम बोल रहे हैं, किसी और के बारे में बोल रहे हैं, तो you have such a beautiful home. हो सकता है गाड़ी की गाड़ी की बात करें, आपकी बड़ी गाड़ी है उनके पास, you have such a big car. हो सकता है आप किसी की ड्रेस की बात करें, you have such a beautiful dress. अगर किसी का घर बहुत बड़ा है, you have such a big house. Clear है? तो ऐसे आप सच का इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे। I never said any such thing. मैंने कभी ऐसी कोई बात नहीं की। I never said such thing. I never said any such thing. मैंने कभी ऐसी कोई बात नहीं की। I never said any such thing. मैंने कभी ऐसी कोई बात नहीं कही या नहीं की। ठीक है? I never said any such thing. मैंने कभी ऐसी कोई बात नहीं कही। Don't say such a thing. ऐसा मत कहो। Don't say such a thing. ऐसा मत कहो। Don't say such a thing. ऐसा मत कहो। Don't say such a thing. Why would I do such a thing? मैं ऐसा काम क्यों करूंगा? Why would I do such a thing? मैं ऐसा काम क्यों करूंगा? Why would I do such a thing? मैं ऐसा काम क्यों करूंगा? Why would I do such a thing? We had such a great time. हमें इतना अच्छा समय बिताया हमने। We had such a great time. हमने इतना अच्छा समय बिताया। We had such a great time. अब अगर आप छुट्टियों पे गए हैं तो आप क्या बोल सकते हैं? We had such a great holiday, है ना? छुट्टियों को क्या बोलते हैं? हॉलीडे बोलते हैं। We had such a great holiday. हमने कितने अच्छी छुट्टियां बिताई।
Clear? We had such a great time, हमने इतना अच्छा समय बिताया। We had such a great time. It was such a nice day, इतना अच्छा दिन था। It was such a nice day. अब कोई दिन ऐसा होता है जिस दिन सब कुछ अच्छा हो रहा है, आप जिस काम के लिए जा रहे हैं वो काम हो जा रहा है, आप कुछ सीखना चाह रहे हैं तो आप सीख जा रहे हैं, आप कुछ खाना चाह रहे हैं तो आपको खाने को मिल जा रहा है, आपको शॉपिंग करने को मिल जा रहा है, या आप जिस भी काम के लिए जा रहे हैं वो सब सक्सेसफुल हो रहा है। तो आप क्या बोलेंगे शाम को घर आके, अरे आज का दिन बड़ा अच्छा था। It was such a nice day, it was such a nice day, इतना अच्छा दिन था, या आज का दिन बहुत अच्छा था। It was such a nice day, इतना अच्छा दिन था। He made such a mistake, उसने ऐसी गलती की। अब देखिए यहाँ पे एक्सक्लेमेशन का मार्क लगा हुआ है। एक्सक्लेमेशन मार्क क्या दिखाता है? सडन फीलिंग को दिखाता है, है ना। फीलिंग्स को एक्सप्रेस करने का मार्क होता है एक्सक्लेमेशन मार्क। बहुत ज़्यादा खुशी, बहुत ज़्यादा दुख, आश्चर्यचकित होना, शौक हो जाना, ठीक है। तो यहाँ पे जो सेंटेंस है वो है he made such a mistake, मतलब आप किसी के गलती करने की वजह से चकित हैं, है ना। आपको आश्चर्य है कि उसने ऐसी गलती कैसे कर दी, उसने ऐसी गलती की। आप क्या बोलते हैं कि अच्छा उसने ऐसी गलती की, he made such a mistake, उसने ऐसी गलती की, he made such a mistake. चलिए बढ़ते हैं आगे। He was such a happy person, वह इतने खुशमिजाज व्यक्ति थे। He was such a happy person, वह इतने खुश मिजाज व्यक्ति थे। किसी के बारे में आप बात कर रहे हैं, ठीक है। He was such a happy person. Why is it such a big deal, यह इतनी बड़ी बात क्यों है। मान के चलिए आपने कुछ किया और आपको सब बोल रहे हैं कि ऐसा क्यों किया, किस लिए किया, कैसे कर दिया, तुमसे ऐसे उम्मीद नहीं थी, और हो सकता है आपको लग रहा हो कि नहीं ठीक है कर दिया तो कर दिया, ऐसी कौन सी बड़ी बात है। तो वहां पे क्या बोलेंगे, why is it such a big deal, ये इतनी बड़ी बात क्यों है। Why is it such a big deal, इतनी बड़ी बात क्यों है, क्यों बना रहे हैं इतनी बड़ी बात। Why is it such a big deal. I never promised such thing, मैंने कभी ऐसा वादा नहीं किया। I never promised such thing, मैंने कभी ऐसा वादा नहीं किया। I never promised such thing. Clear है? चलिए बढ़ते हैं आगे। It's such a nice change, यह इतना अच्छा बदलाव है। It's such a nice change. अब आपने पुराना फ़ोन यूज़ करते थे, उसको बेच के नया फ़ोन खरीद लिया, तो चेंज किया ना, और कैसा चेंज किया? नाइस, बहुत अच्छा चेंज किया। It's such a nice change, यह इतना अच्छा बदलाव है। It's such a nice change, यह इतना अच्छा बदलाव है। It is such a nice change. Don't be such an idiotic या idiot, don't be such an idiot, ऐसे बेवकूफ़ मत बनो। Don't be such an idiot, ऐसे बेवकूफ़ मत बनो। Don't be such an idiot.
He did no such thing, उसने ऐसा कोई काम नहीं किया। He did no such thing, उसने ऐसा कोई काम नहीं किया। He did no such thing, उसने ऐसा कोई काम नहीं किया। He did no such thing. Clear है? सो यस गाइज, ये थी आज की क्लास। क्लास कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। सच के यूजेस आपको कैसे लगे ये ज़रूर बताइए कमेंट करके। और क्लास तो पसंद आ ही गई होगी। इसके अलावा अगर ऐसे कोई भी शब्द हैं जिनमें आपको कंफ्यूजन होती है और आप चाहते हैं मैं क्लास लेकर के आऊँ, तो डेफिनेटली नीचे कमेंट करके वो सारे वर्ड्स भी बताइए जिनमें आपको लगता है कि आपको कंफ्यूजन हो रही है, तो बिल्कुल आपकी कंफ्यूजन दूर कर दी जाएगी। क्लियर है? इसके साथ ही अगर आपने अभी तक हमारी साढ़े छः घंटे में अंग्रेजी बोले की कोर्स फ्री spoken english की कोर्स नहीं देखी है तो जल्दी से इस नंबर पर व्हाट्सएप करिए और मंगवाइए अपने लिए फ्री spoken english की कोर्स। ये कोर्स है जिसमें सिक्सटी प्लस वीडियो क्लासेस हैं आपके लिए, तो डेफिनेटली फ्री है, बिल्कुल आप मंगवा सकते हैं कभी भी। और ये वाली क्लास पसंद आई है तो लाइक और शेयर तो ज़रूर कर दीजिए। इसी साढ़े छः घंटे वाली कोर्स के ऊपर बेस्ड ई बुक की फ्री सैंपल भी आपको मिल सकती है। कैसे मिलेगी? जल्दी से व्हाट्सएप करिए, लिख के भेजिए मुझे साढ़े छः घंटे वाली कोर्स चाहिए और उसी पर बेस्ड ई बुक की फ्री सैंपल भी चाहिए। तो जितनी जल्दी आप मैसेज करेंगे उतनी जल्दी आपको हमारी टीम द्वारा वीडियो कोर्स और ई बुक की फ्री सैंपल भी भेज दी जाएगी, है ना। तो जल्दी से इंतजार क्या कर रहे हैं, जल्दी से फ़ोन उठाइए, मैसेज करिए। इसके साथ ही अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं हमारे premium WhatsApp spoken English course पे, तो इसकी इंक्वायरी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। अब इंक्वायरी किस बात की करनी है भाई? इंक्वायरी करनी है इस बात की कि आखिर ये कोर्स है क्या, कितने दिनों का कोर्स है, कब कब क्लास आती है, कितने बजे क्लास आती है, क्लास को कितनी बार देख सकते हैं, नोट्स मिलेंगे या नहीं, होमवर्क मिलेगा या नहीं, होमवर्क मिलेगा तो होमवर्क आखिर चेक कैसे होगा, ये सारी डिटेल्स आपको व्हाट्सएप पर बता दी जाएंगी। और सबसे अहम डिटेल जो आपके लिए ज़रूरी है वो ये कि आखिर अगली कोर्स, अगली बैच कब शुरू हो रही है इस कोर्स की। इसके साथ ही ये है बेसिक English grammar कोर्स, यानी कि ग्रामर का बेसिक वाला कोर्स। अगर आपको लगता है कि ग्रामर आपको उतना सही नहीं है, बेसिक्स क्लियर नहीं है, तो बेसिक्स क्लियर नहीं होगा ना, तो ग्रामर के क्वेश्चंस तो भाई बनने से रहें। तो बेसिक English grammar कोर्स की डिटेल्स भी आपको इस नंबर पर व्हाट्सएप करके मिल जाएंगी। ये ग्रामर की बेसिक है, यानी कि आपकी नींव जो है बड़ी मजबूत हो जाती है ग्रामर वाली, और आप एडवांस ग्रामर के लिए पूरी तरीके से तैयार हो जाते हैं इस कोर्स के बाद। इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। और ये है basic English grammar for kids. अब भाई बच्चों को ग्रामर सिखाना बच्चों का खेल नहीं होता, जी हाँ, लेकिन अब ये आसान है क्योंकि बच्चे अब सीखेंगे खेल खेल में English grammar बी बैंकर के basic English grammar for kids course के साथ। ये कोर्स एक्सपर्ट्स द्वारा डिजाइंड है, जो स्पेशली बच्चों को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है, क्योंकि उनको खेलना बहुत ज़्यादा पसंद होता है। तो ये कोर्स बिल्कुल उनको खेल खेल में अंग्रेजी वाली ग्रामर सिखा देगा, उनकी कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाएगी, उनको आगे जाके कभी भी ग्रामर में तो दिक्कत नहीं होने वाली English grammar में। इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। तो जल्दी से पता करिए अगली बैच कब शुरू होने वाली है। इसके साथ ही ये है favourite most English grammar and writing for school.
फेवरेट मोस्ट क्यों है भाई? क्योंकि एडमिशन ओपन होता है और तुरंत ही खत्म हो जाता है, और हो भी क्यों ना, क्योंकि ये है कॉम्बो कोर्स। कॉम्बो मतलब मिलती है दो चीज़ें, मिलता है english grammar और राइटिंग भी। राइटिंग मतलब ऐसे writing, speech writing, debate writing, article writing, सब कुछ जो भी अब मैंने अभी बताया वो, इसके अलावा जो भी आपके सिलेबस में है वो, चाहे वो पोस्टर मेकिंग हो या नोट्स मेकिंग हो, कुछ भी हो, ये सारी चीज़ें इसमें आपको कराई जाती हैं। english grammar तो कराया ही जाता है, साथ में राइटिंग कैसे डेवलप करें, कैसे लिखें और कैसे राइटिंग सेक्शन में आप फुल में फुल स्कोर कर सकते हैं, ये भी इस कोर्स में आपको सिखाया जाता है। आप किसी भी क्लास के स्टूडेंट हो, आप किसी भी बोर्ड के स्टूडेंट हो, आप किसी भी स्कूल के स्टूडेंट हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, ये कोर्स बिल्कुल बिल्कुल आपके लिए है। तो इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। और अगर आप वाकई एक सीरियस एस्पिरेंट हैं जो किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो बैंक हो, एसएससी हो, पीएससी हो, सीटेट हो, क्लैट हो, एमबीए एग्जाम एंट्रेंस हो, क्यों ना, ये कोर्स बिल्कुल आपके लिए है। अंग्रेजी पूछी जाती है जिस भी एग्जाम में, एंट्रेंस एग्जाम में, ये कोर्स बिल्कुल बिल्कुल आपके लिए ही है। आपकी इंग्लिश की पूरी की पूरी सिलेबस बिल्कुल इस कोर्स में कराई जाती है, चाहे वो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन हो, चाहे वो बेसिक वोकैबुलरी हो, चाहे वो एडवांस वोकैबुलरी हो, चाहे वो बेसिक ग्रामर हो, चाहे एडवांस ग्रामर हो, चाहे बेसिक क्वेश्चंस हो या एडवांस क्वेश्चंस हो, ये सारी चीज़ें इसमें आपको कराई जाती हैं। इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। तो जल्दी से इंक्वायरी करिए क्योंकि वैकेंसीज आएंगी और वैकेंसीज चली जाएंगी। आपको लेना है ना सीट, आपको तो सीट पक्की करनी है, तो जल्दी से इंक्वायरी करिए। और आप इंक्वायरी करते वक्त एक चीज़ का ध्यान रखें कि कोर्स का नाम लिख करके इंक्वायरी भेजें। कोर्स का नाम लिख करके इंक्वायरी भेजने पे हमारे प्रतिनिधि आप तक सही समय पर सही जानकारी पहुंचा पाएंगे। जानकारी मिलने में लगभग 12 से 48 घंटों का वक्त लग जाता है, तो उसके लिए पहले से माफ़ी। लेकिन अगर आपने मैसेज कर दिया है तो कृपया प्रतीक्षा करें, आपको मैसेज का रिप्लाई ज़रूर मिलेगा। हमारे प्रतिनिधि आप तक खुद संपर्क कर लेंगे। सो बिल्कुल निश्चिंत हो जाइए, अगर मैसेज कर दिया है तो रिप्लाई आपको ज़रूर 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 मिलेगा। So yes guys, that's it for today. Thank you so much for watching. Be with Be Banker, empowering lives through knowledge. Thank you so much for watching. Stay tuned to Be Banker.